Hello guys, welcome back to my YouTube channel E R dot Himanshu Saxena. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भाई आप लोगों को कल मैंने एक लाइव सेशन दिया था जिसके अंदर हमने बताया था कि भाई कंपनीज़ अब क्या कर रही हैं, जो Backgroundstream फीचर्स थे वो उसको रिमूव कर रही हैं। जैसा कि मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि ऑफिशियली अपडेट आया हुआ है कई सारे सीरीज़ के अंदर, आप लोगों ने देखा होगा ये पॉइंट, जैसे कि oneplusnord2 के अंदर आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो सेकंड पॉइंट लिखा हुआ है ये एफ डॉट फिफ्टी का अपडेट आ चुका है oneplusnord2 के अंदर। इसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है, लाइव सेक्शन में आप जाएंगे तो देख, मैं आपको देखने को मिलेगी एफ डॉट फिफ्टी का जो अपडेट आया है उसके अंदर क्या-क्या मिला है वो सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में कवर की है। साथ में ये जो आपको पॉइंट सेकंड नंबर का देखने को मिल रहा है, the background stream feature in smart slider has been remove. तो जो आपका स्मार्ट स्लाइडर है ये इसके अंदर से Backgroundstream फीचर को रिमूव कर दिया गया है। तो वजह क्या रही है वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। वजह सिर्फ इतना सा है कि आपका जो, अ, यूट्यूब है वो है गूगल का, और गूगल का कहना यह है कि यूट्यूब की पॉलिसी है उसको ब्रेक कर रहे हैं आप लोग, आप पॉलिसी के तहत काम नहीं कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट काम कर रहे हैं, तो आपको इसको रिमूव करना ही होगा। गूगल अपने आप में बहुत बड़ी, आप लोगों को पता होगा, बहुत बड़ी कंपनी है जो कई सारे एप्लीकेशंस अपने को प्रोवाइड कर रही है वो, और हम उसका यूज़ कर रहे हैं डेली यूजेस में। तो गूगल का हमें बात मानना पड़ेगी, अदरवाइज़ गूगल जितने भी एप्लीकेशन हैं उनका सपोर्ट ख़त्म कर देगा कम, उन कंपनीज़ को जो उनकी बात नहीं मानेगी। तो ऐसे में ये जो फीचर है आप लोग गूगल पे भी सर्च करके देखना कि क्या रीज़न है, तो आपको रीज़न आ जाएगा, यही रीज़न निकल कर आएगा कि यूट्यूब की पॉलिसी यहाँ पर ब्रेक हो रही थी, उसके तहत आप काम नहीं कर रहे थे, इस वजह से कंपनी ने ये डिसाइड किया है कि हम इसको रिमूव कर देंगे। तो सभी कंपनीज इसको रिमूव कर रही हैं Backgroundstream फीचर का। लेकिन फिलहाल अभी आप मेरे यूट्यूब में जाएंगे और देखेंगे तो मेरे पास ये ऑप्शन अभी अवेलेबल है। उसका रीज़न ये है कि मेरे पास जो अपडेट है अभी एफ डॉट फिफ्टी का ना रहते हुए oneplusnord2 के अंदर वो अपडेट है मेरे पास एफ डॉट फोर्टी नाइन का। आपको दिखा देता हूँ मैं अभी आपको, क्योंकि अभी रिसेंटली ये रोल आउट हुआ है एफ डॉट फिफ्टी का अपडेट, तो इसको आने में एक से दो वीक लग जाते हैं सभी यूजर्स तक। तो यहाँ पर मेरे पास एफ डॉट फोर्टी नाइन का अपडेट है। अब लेकिन बात करें कि हम इस फीचर्स का यूज़ करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, जो कि Backgroundstream फीचर्स का हमें यूज़ करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। ये वीडियो भी मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगी। मैं अभी आपको यहाँ पर अपने YouTube चैनल पर जाकर दिखा देता हूँ कि भाई ये दोनों वीडियोस मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं, बट लेकिन आप लोग नहीं ध्यान देते हैं। देख लीजिए F dot fifty new update roll out for oneplusnord2 और after new update background stream features is not available, ये भी वीडियो अवेलेबल है। तो आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन मैं आपको एक शॉर्टली बता देता हूँ। इसलिए ये वीडियो मेरा बनाने का मकसद है कि भाई आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रॉपर नहीं मिल पा रही है, आप बारह बार बार कमेंट कर रहे हैं, आप लोग देख लीजिए आ, फिर भी नहीं हो रहा भाई। ये भी वीडियोस थी, ये कब काम करती, जब आपके पास ये फीचर्स था, लेकिन अब वो फीचर्स हटा दिया है तो कहाँ से काम करेगा ये ट्रिक। तो ये इस तरह के कमेंट्स मेरे पास आ रहे हैं। देखिए भैया प्लीज़ स्मार्ट स्लाइडर वर्क करवा दो, ऑक्सीजन ओएस 14 में backgroundstream नहीं हो रहा है। तो इस तरह के कमेंट आ रहे हैं क्योंकि आप उस वीडियो तक नहीं पहुँचे हैं और उस वीडियो को आपने वॉच नहीं किया इस वजह से। तो गाइज़ आपको करना कुछ नहीं है, प्ले स्टोर में जाकर आपको प्लेबैक वाला एक एप्लीकेशन है उसको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेते हैं ये एप्लीकेशन आप लोग देख लीजिए, प्लेबैक बैकग्राउंड प्ले, इस एप्लीकेशन को ओपन करना है सिंपली और उसको सारी परमिशंस प्रोवाइड कर देनी है। आप जैसे ही ओपन कर लेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपको जाना है अपने यूट्यूब वाले सेक्शन के अंदर और यूट्यूब के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पर जैसे सपोज मैं अभी जाता हूँ होम पेज पर और ये जैसे कि वीडियो है इस पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और शेयर पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्लेबैक का एप्लीकेशन दिखेगा। प्लेबैक एप्लीकेशन देखने के बाद आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये प्लेबैक में रन होने लगेगी। जैसी रन होगी तो आपको टैप टू अनम्यूट का ऑप्शन मिलेगा। टैप टू अनम्यूट पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर एक राइट साइड में आप देखेंगे बॉटम में तो आपको एक बटन देखने को मिलेगा बैकग्राउंड प्ले।
पेट्रोलिंग पुलिस भी घूमता था। अभी एक घाट में हमको डाउन मिला बहुत ज़्यादा, तो अभी ब्रेक शू मेरा गर्म हो गया है। देखिए दो दो किरान आया हुआ है इसको उठाने के लिए, उठा के अभी हटाएगा।
आप जैसे ही आप बैकग्राउंड प्ले पे क्लिक करेंगे तो ये वीडियो जो है वो बैकग्राउंड में प्ले होने लगेगी।
लोगों को समझ में नहीं आता कि गाड़ी काहे गर्म हो रहा है।
आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बैकग्राउंड में प्ले हो रही है। आप इस तरह से अपने प्लेबैक जो आपका backgroundstream फीचर्स है उसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं।
बहुत सा नया लड़का ऐसा है।
ठीक है, तो ये जो मैंने ट्रिक्स बताई थी ये आपको कल लाइव सेशन में बताई थी। आप लोगों से यही निवेदन है कि भाई आप लोग चैनल पर एक्टिव रहिए और चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। जो भी नए नए ट्रिक्स रहती हैं, जो भी नए नए अपडेट्स रहते हैं वो आप तक पहुँचाता रहता हूँ। तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE एंड बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्द ऐसे ही किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।